तो आज हम शुरू करने वाले हैं चैप्टर इलेक्ट्रिसिटी। एक रिकेप देखेंगे इलेक्ट्रिसिटी का। इलेक्ट्रिसिटी क्लास टेंथ का चैप्टर है सर, ठीक है। तो what is electricity, कैसे काम करती है, क्या होता है। आप घर में देखते हैं हम बल्ब, पंखे सब कुछ चलते हैं, ये सब किससे चल रहे हैं? इलेक्ट्रिसिटी से। ऐसा क्या है जो इनको लाइट दे रहा है, पंखा घुमा रहा है, क्या चीज़ें हैं, उनको हम जानने का प्रयास करेंगे। तो सबसे पहले बात कर लें क्या होती है electricity. The flow of charge, the flow of charge is known as electricity, ठीक है ना। अब बात आती है द फ्लो ऑफ चार्ज, तो फ्लो माने बहना, तो चार्ज कैसे बहता है, चार्ज होता क्या है। देखिए चार्जेस होते हैं दो प्रकार के, charges are of two types. कौन कौन से दो प्रकार होते हैं? एक होता है पॉजिटिव चार्ज और एक होता है निगेटिव चार्ज। कहाँ से आते हैं ये पॉजिटिव और निगेटिव? ठीक है, तो एक्सपेरिमेंटल स्टडीज़ के द्वारा ये जाना गया है कि जो पॉजिटिव चार्ज आता है वो किसी भी सब्सटेंस में मौजूद प्रोटॉन की वजह से आता है। किसकी वजह से आता है? प्रोटॉन की वजह से आपको आता है। आपको पता होना चाहिए everything is made up of atoms, और एटम के सब एटॉमिक पार्टिकल होते हैं प्रोटॉन और इलेक्ट्रॉन एंड न्यूट्रॉन। प्रोटॉन होता है पॉजिटिव चार्ज और इलेक्ट्रॉन होता है नेगेटिव चार्ज, ठीक है। तो नेगेटिव चार्ज क्या होता है? इलेक्ट्रॉन। तो प्रोटॉन और इलेक्ट्रॉन की वजह से हमारे पास चार्ज मौजूद होते हैं। अब ये बात आती है दूसरी के फ्लो कैसे करते हैं। तो आपने मेटल नॉन मेटल में आपने पढ़ा होगा, नहीं पढ़ा तो जान लीजिए, metals are those which have free electrons. Metals कौन होते हैं? मेटल वो होते हैं जिनके पास फ्री इलेक्ट्रॉन होते हैं। फ्री का मतलब उनके पास एक्स्ट्रा में इलेक्ट्रॉन होते हैं। अब वो एक्स्ट्रा में क्यों होते हैं? क्योंकि एक ऑक्टेट रूल होता है जिसके according last orbit should have eight electrons. अब उस एट के आगे अगर एक या दो या तीन इलेक्ट्रॉन है तो वो हमारे फ्री इलेक्ट्रॉन्स हो जाते हैं, ठीक है। तो एक एटम में दो या तीन इलेक्ट्रॉन हो तो वहाँ तो अरबों खरबों लार्ज नंबर ऑफ एटम्स मौजूद हैं, तो large number of free electrons होंगे। वही इलेक्ट्रॉन बहते हैं, अब वो बहते कैसे हैं, ठीक है, और चार्ज क्या होता है। तो चार्ज हमने जान लिया पॉजिटिव और नेगेटिव होता है, प्रोटॉन की वजह से पॉजिटिव और इलेक्ट्रॉन की वजह से नेगेटिव। अब चार्ज होता कितना है, तो one electron has, one electron has कितना चार्ज होता है, one point six into ten to the power और ये एसआई यूनिट होती है चार्ज की कूलॉम। क्या होती है? एसआई यूनिट चार्ज की कूलॉम होती है, जिसको हम सी से डिनोट करते हैं। तो एक इलेक्ट्रॉन के पास कितना चार्ज होता है? 1.6 point six into ten to the power minus nineteen coulomb. अच्छा, इलेक्ट्रॉन है तो ये चार्ज किसमें रहता है? माइनस में। और प्रोटॉन के पास यही चार्ज होता है, proton has positive 1.6 point six into ten to the power minus nineteen coulomb. तो देखिए चार्ज जो है इलेक्ट्रॉन का और प्रोटॉन का दोनों का इक्वल होता है, साइन के डिफरेंट होता है, इलेक्ट्रॉन पे निगेटिव होता है और प्रोटॉन पर पॉजिटिव होता है। इसीलिए और number of electrons and number of protons are always equal in an atom. तो एटम पर इलेक्ट्रॉन की संख्या और प्रोटॉन की संख्या बराबर होती है, एटम के पास इलेक्ट्रॉन की संख्या और प्रोटॉन की संख्या बराबर होती है, इसलिए एटम न्यूट्रल पोजीशन में होता है, नो चार्ज। ठीक है, तो अब देखो आगे इतना समझ लिया, इसके बाद देखिए अब एक क्वेश्चन यहीं से बनता है, बिल्कुल स्टार्टिंग से। क्या क्वेश्चन बनता है? How much charge, how much charge has one electron. तो एमसीक्यू है तो आप बता देंगे माइनस का 1.6 point six into ten to the power minus nineteen coulomb. एक और क्वेश्चन बनता है, how many, how many electrons are there in one coulomb of charge. एक कूलाम में कितने इलेक्ट्रॉन होते हैं, एक क्वेश्चन ये बनता है। तो एक देखो, चार्ज को डिनोट करते हैं किससे? क्यू से। किससे डिनोट करते हैं? क्यू से। Q is equal to N E, quantization of charge होता है ये, इसको बोलते हैं क्वांटाइजेशन ऑफ चार्ज। ये तो एक फॉर्मूला है, Q is equal to N E, जहां पर Q क्या है? Q है आपका चार्ज, Q क्या है? चार्ज, N क्या है? नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स, और E क्या है? चार्ज ऑन वन इलेक्ट्रॉन। ठीक है, तो ये तो फॉर्मूला है। अगर आपको फॉर्मूला नहीं आता है तो हमने पहले बताया, आप तो एक यूनिटरी मेथड सीख लो, बहुत जगह काम आता है। देखो भाई, one electron has 1.6 point six into ten to the power minus nineteen coulomb, तो यानी कि 1.6 point six into ten to the power minus nineteen coulomb has one electron. तो one coulomb has one upon one point six into ten to the power minus nineteen.
तो वन पॉइंट, अब ये ten to the power minus nineteen ऊपर जाएगा तो one into ten to the power nineteen plus का हो जाएगा और ये वन पॉइंट सिक्स, यहाँ से आप पॉइंट हटाएँगे तो एक ज़ीरो इधर बढ़ जाएगा, ठीक है। तो अब इसको डिवाइड कीजिए, कर लीजिए, यहाँ पे
एक और ज़ीरो
पॉइंट लगाएँगे हंड्रेड हो जाएगा, नाइन्टी सिक्स हो जाएगा, चार बचेगा, फिर ज़ीरो, आठ बचेगा, फिर ज़ीरो और ये आ गया। तो क्या आया, point six two five into ten to the power nineteen, यानी कि six point two five into ten to the power eighteen electrons. तो एक इलेक्ट्रॉन में कितने, सॉरी, एक कूलाम में कितने इलेक्ट्रॉन होते हैं, six point two five into ten to the power eighteen electrons. Clear, understood? मिटा दें। फॉर्मूला क्या था हमारे पास? हमारे पास फॉर्मूला था Q is equal to N E, ठीक है। तो Q आपका क्या है, वन कूलाम, N पूछा है और इलेक्ट्रॉन की संख्या one point six into ten to the power minus nineteen, ये है। Clear? Then N is equal to one upon one point six into ten to the power minus nineteen. Okay, then क्या हो जाएगा, ये टेन टू द पावर वही, बाकी कैलकुलेशन वही है सेम, ठीक है ना। ये आपका ऊपर आ जाएगा और नीचे रह जाएगा वन पॉइंट सिक्स, जो कि आएगा point six two five into ten to the power nineteen and six point two five eighteen electrons. ये है हमारा, ठीक है, अंडरस्टूड?
Into ten to की वन इंटू टेन टू की पावर सेवनटीन भी
अरे वो नाइन नाइनटीन लिखा है महाराज। Okay, how many electrons will flow to produce three coulomb of charge, ये है how many electrons will flow to produce three coulomb of charge. तो फिर से कर लो, Q is equal to N E, ठीक है ना। Then N is equal to Q upon then three है ना, upon one point six into ten to the power minus nineteen. Solve करोगे आंसर आ जाएगा। क्लियर? कर ही लेते हैं। तो ये हो जाएगा three into ten to the power nineteen upon one point six, point हटाओ जीरो लगाओ, सिक्सटीन वन जा सिक्सटीन, फिर बचा चौदह, बाद में सॉल्व कर लेना, आपका आंसर आ जाएगा। ओके, बड़ा भाग में फंसे। अब चलते हैं आगे। तो हमने चार्ज जान लिया, अब ये चार्ज बहता कैसे है, क्यों बहता है, ऐसा क्या होता है कि चार्ज बह जाता है?
तो चार्ज बहता है पोटेंशियल डिफरेंस की वजह से। पोटेंशियल क्या होता है? पोटेंशियल का मतलब होता है क्षमता। पोटेंशियल का मतलब क्या होता है? और पोटेंशियल डिफरेंस की वजह से चार्ज बहता है। देखिए तार के दो एंड है, मतलब एक सिरा ए है और एक सिरा बी है। तो इन दो सिरों के बीच में इसके पोटेंशियल में डिफरेंस होगा। कैसे? चलो पानी से समझने का प्रयास करते हैं। मान लो दो बीकर हैं आपके पास, यू हैव टू बीकर्स, ठीक है। तो बीकर को मान लो सिरे, एंड्स मान लीजिए, एक ए है और एक बी है, और ये दोनों एक पाइप से जुड़े हुए हैं, इस प्रकार से जुड़े हुए हैं। आप देखेंगे, आप पाएँगे इसमें पानी की मात्रा इतनी है, इसमें पानी की मात्रा इतनी है। तो पानी कहाँ से कहाँ बहेगा? ए से बी की तरफ बहेगा, क्योंकि बी की पोटेंशियल कम है, तो पोटेंशियल ज़्यादा से कम की तरफ बहता है चार्ज। तो इसी प्रकार चार्ज बहता है। अब कब तक बहेगा? जब तक कि दोनों का लेवल क्या ना हो जाए, सेम ना हो जाए। और जैसे ही लेवल सेम हो जाएगा, चार्ज बहना बंद हो जाएगा। इसको आप एक्सपेरिमेंटली घर पे भी कर सकते हैं। चार्ज जो है दो, दो प्रकार से, एक होता है स्टैटिक चार्ज, स्टैटिक आप स्केल को घिसिए सर पे और कागज पे छुलाइए तो कागज चिपक जाते हैं, लेकिन थोड़ी ही देर बाद वो कागज छूट भी जाते हैं। तो क्या होता है कि जब आप स्केल को टच कराते हैं तो स्केल पर एक्वायर हो जाते हैं चार्ज, पॉजिटिव चार्ज एक्वायर हो जाते हैं, और जो कागज के टुकड़े हैं वो निगेटिव, वो इसके साथ जुड़ते हैं, चिपक जाते हैं, क्योंकि कागज पे निगेटिव। तो पॉजिटिव अट्रैक्ट निगेटिव, हमेशा याद रखिएगा, opposite charges attract each other, same charges repel each other. Positive charges attract, sorry, opposite charges attract each other और same charges repel each other. तो चिपकने के बाद क्या हो जाएँगे, थोड़ी देर बाद वो छूट जाएँगे। क्यों छूट जाते हैं? क्योंकि यही कंडीशन हो जाती है, दोनों में बराबर हो जाते हैं, ठीक, बराबर हो जाते हैं तो छूट जाते हैं, अट्रैक्शन खत्म हो जाता है। अब पानी कहीं बहेगा जब इस कंडीशन पे जाएगा? कहीं नहीं बहेगा, भले पाइप से जुड़े रहें, कोई दिक्कत नहीं ना। तो बस, तो पोटेंशियल डिफरेंस क्या हुआ? The difference between, the difference of potential between two points of या टू एंड्स ऑफ वायर कह लो या कुछ भी कह लो, ठीक है। आप देखो भाई, पोटेंशियल डिफरेंस को डिनोट किससे करते हैं? पोटेंशियल डिफरेंस को डिनोट करते हैं is denoted capital V. किससे डिनोट करते हैं? कैपिटल वी से। ठीक है, ठीक है, चलो। और V is equal to क्या होता है? है work done per unit of charge Q। तो W अपॉन Q से क्या डेफिनेशन बन रही? W है वर्क डन और Q है चार्ज। तो क्या हो गया? Work done to flow one unit of is known as potential difference. ठीक है, अब V यानी कि ये क्या होता है? एक एम्पियर, एक वोल्ट। क्या होता है? एक वोल्ट। ये क्या होता है? वर्क, एक जूल। और Q क्या होता है? एक कूलाम। तो एक वोल्ट की डेफिनेशन क्या हो जाएगी? वन वोल्ट क्या हो जाएगा? One volt is the potential difference, one volt is the potential difference क्या होता है? When one joule of work of work is done to produce one coulomb of charge. तो ये एक वोल्ट की डेफिनेशन हो गई। इंपॉर्टेंट है, पूछा जाए। अच्छा सुनो, क्या बता रहे थे आपको लिखना है, लिखते समय याद रखिएगा, आपको नहीं आ रही ग्रामर, कुछ नहीं आ रही तो फॉर्मूला ही लिखाइएगा। इतना भी लिखाएँगे तो भी आपको मार्क्स मिलते हैं। छोड़ना कोई क्वेश्चन नहीं है, सारे क्वेश्चन करने हैं और आपको जो भी याद हो उसके बारे में वो कराइएगा। नंबर देने पर जोर होता है। कॉपी जब करेक्ट की जाती है, कॉपी करेक्शन में साफ साफ बताया जाता है, नंबर देने पर जोर होता है, काटने पर नहीं। क्लियरली इंस्ट्रक्शन होते हैं कि आपको नंबर दिए जाएं, काटे नहीं जाएं। ठीक है, तो स्कूल्स में डराया जाता है ऐसा हो जाएगा वैसा, कुछ भी नहीं होता। बिल्कुल काम शांत मन मस्तिष्क से जाइए और चुपचाप अपना पेपर कीजिए। तो आप कुछ भी लिख दें, ग्रामर से कोई मतलब नहीं, गलत हो जाए नो मैटर। आप तो सीधा लिखो वन वोल्ट नहीं आ रहा, one volt when one joule work produce one coulomb of charge, पूरा नंबर मिलेगा। One volt means one joule work produce one coulomb charge, number मिलेगा, टेंशन नहीं लेना। देखिए क्या है कि सीबीएसई ये कहता है कि आपको आता है, अब आप उसको एक्सप्रेस नहीं कर पा रहे। भाई साइंस क्या है? Practical means you must have no, you must have known the value, you must have known the science experimentally, ताकि आप आगे जाके कुछ बना सको। ठीक है, ये स्कूल्स में होता है नौ तक, ऐसा लिखो, टीचर्स कहते हैं ऐसा ही लिखना पड़ेगा, किताब का ही लिखना पड़ेगा, इजंट it? इधर नहीं होता। तो समझ गए, क्लियर हो गया। अब चल तो अब चलते हैं आगे। के बाद आता है पोटेंशियल डिफरेंस को नापते किससे हैं। पोटेंशियल डिफरेंस इज मेजर्ड, किससे मेजर करते हैं? By volt meter. दूसरी चीज वोल्ट मीटर के बारे में जान लो। Volt meter is always connected in parallel in a circuit, in a electric. अब बात आ गई इलेक्ट्रिक सर्किट की, ठीक है ना। अब अगर आ गई है बात तो देख लेते हैं इलेक्ट्रिक सर्किट क्या होता है। एक और चीज जान लो, तो इलेक्ट्रिक सर्किट क्या होता है भाई? इलेक्ट्रिक सर्किट, ठीक है, तो इसका मीनिंग होता है a closed and continuous, a closed and continuous path of electric current is known as electric circuit. क्या होएगा इलेक्ट्रिक सर्किट? ये है मान लो, ठीक है, ये बैटरी है, बैटरी में दो तार जुड़े हैं, लेकिन ये क्लोज्ड नहीं है, ये दोनों तार अलग हैं। अब इसको किसी प्रकार से जोड़ना है, तो बीच में हम क्या करेंगे, एक कोई डिवाइस ले लेंगे, इसमें इसमें लगा दिया और इसका दूसरा सिरा इस तार में लगा दिया, ठीक है, ऐसे, ठीक है ना। तो ऐसे लगाने के बाद ये देखो अब ये पूरा जुड़ा हुआ है ना, तो ये हो गया क्लोज्ड एंड कंटिन्यूअस। कैसा हो गया? Closed and continuous. तो इसी को हम यहाँ पर देखने का प्रयास करते हैं।
ये है हमारा closed and continuous path of electric circuit. Clear? अब सिंबल समझ लेते हैं, सिंबल्स ऑफ सर्किट क्या क्या सिंबल है, कैसे बनाते हैं। तो भैया सबसे पहले तो क्या, एक बड़ी डंडी और एक छोटी डंडी, बड़ी मतलब पॉजिटिव, छोटी मतलब निगेटिव। ये क्या है? ये है सेल। क्या है? सेल। और कॉम्बिनेशन ऑफ सेल क्या होता है? एक सेल, एक और सेल और एक और सेल। तो कॉम्बिनेशन ऑफ सेल क्या कहलाता है? बैटरी। ठीक है, और यहीं पर आप लिख लीजिए कि पोटेंशियल डिफरेंस जो है, potential difference in a circuit is maintained, किससे मेंटेन किया जाता है? बाय सेल और बैटरी। अच्छा, क्या पोटेंशियल डिफरेंस बार बार आ रहा है? पोटेंशियल यानी कि क्षमता में अंतर। मान लो आपके घर में इन्वर्टर है, यहाँ पे इन्वर्टर रखा है और यहाँ पे आपका बल्ब है, ठीक है, तो बल्ब का दूसरा सिरा भी यहाँ लिया। अब करंट कहाँ से कहाँ बहे? बल्ब में तो चार्जेस एक्वायर है नहीं, बैटरी क्या होती है? चार्ज को एक्वायर करती है, अक्यूमुलेट करती है। तो चार्ज बैटरी के पास इकट्ठे हैं, बैटरी से चार्ज बहेंगे बल्ब की तरफ, बैटरी से चार्ज कहाँ बहेंगे? बल्ब की तरफ, और वो चार्ज हीट एनर्जी के थ्रू यूज हो जाएँगे। तो जब तक यूज होते रहेंगे हीट एनर्जी में कन्वर्ट होते रहेंगे, जब तक बैटरी और बल्ब में चार्ज बराबर ना हो जाए, यानी ख़त्म ना हो जाए, तो उसी को कहते हैं बैटरी हो गई खाली। तो बैटरी में एसिड होता है, होता है कि नहीं? तो एसिड के साथ केमिकल रिएक्शन के थ्रू फिर से चार्ज एक्वायर किए जाते हैं, है ना, जब इलेक्ट्रिक फ्लो कराते हैं chemical effect of electric current के थ्रू, तो उस chemical effect of electric current की वजह से चार्ज बैटरी में फिर से एक्वायर होते हैं, फिर से आपका करंट वहाँ की तरफ बहने लगता है। तो यानी कि पोटेंशियल डिफरेंस जो है वो कैसे मेंटेन किया जाता है किसी सर्किट में? बैटरी लगा दो या सेल लगा दो, क्योंकि जो बैटरी या सेल होगी उसके पास चार्ज ज़्यादा होंगे तो ज़्यादा से कम की ओर बहेंगे। बात समझ में आ गई? इसके बाद हमारा सिंबल आता है, ये क्या है? कनेक्शन ऑफ वायर हो गया। ये सिंबल है बल्ब का, किसका? बल्ब का, ठीक है। ये सिंबल है किसका? रेजिस्टेंस। सब पढ़ना है अभी हमको, है ना। ये सिंबल है Parallel connection of resistance, ठीक है। ये सिंबल है सीरीज कनेक्शन ऑफ रेजिस्टेंस, ठीक है, क्लियर। ये सिंगल, ये सिंबल है रियोस्टेट का, किसका? रियोस्टेट का, ठीक है, क्लियर। चलो भाई,
वो नहीं बनाया सर
ये सिंबल है स्विच का,
क्रॉस वायर
और स्विच कैसा है ये? ऑन। ऑन का मतलब क्लोज्ड, क्लोज्ड का मतलब यानी कि सर्किट जो है वो क्लोज है, खुला नहीं है, लाइक दिस। और खोलने का मतलब सर्किट ऐसे, अब अगर ये तार आ रहा है ऐसे रखा हुआ, ऐसे कर दो तो ओपन सर्किट। क्या है ये? करंट फ्लो नहीं हो रहा। ओपन सर्किट में करंट फ्लो नहीं होता, ये लाइक दिस, ये ओपन है, ये क्लोज है। क्लोज सर्किट का मतलब तार से तार टच है तो करंट फ्लो होगा, तो क्लोज ये है ऑन की कंडीशन, ठीक है। ये क्या है? स्विच ऑफ, यानी कि ओपन, ओपन सर्किट हो गया। Clear, understood? These are the symbols of your electric circuit. अब देखो भाई, प्लस माइनस, जिस तरफ से प्लस आए, दिस इज अमीटर, इससे क्या नापते हैं? करंट नापते हैं। दिस इज वोल्ट मीटर और दिस इज गैल्वेनोमीटर। अमीटर जिससे करंट नापा जाता है, वोल्ट मीटर जिससे पोटेंशियल डिफरेंस नापा जाता है, गैल्वेनोमीटर जिससे प्रेजेंस ऑफ करंट पता की जाती है। अगर गैल्वेनोमीटर की सुई जो है वो आपकी डिफ्लेक्ट हो रही है, it means there is current, ठीक है। वोल्ट मीटर की सुई अगर डिफ्लेक्ट हो रही है वो तो होगी वोल्टेज नापने के लिए, ठीक है। चलो भाई, दीज आर द आपके क्या है सिंबल्स ऑफ इलेक्ट्रिक सर्किट। अब इनकी सहायता से कोई सर्किट बनाने का प्रयास करते हैं, ठीक है। चलो मिट-, बना मिटा दें, इन्हीं का प्रयोग करते हुए आप एक सर्किट बनाते हैं।
सर वो नहीं बनाया।
क्रॉस वायर।
अब देखो, make a circuit, make a circuit having two resistance connected in series, one bulb, a battery of no volt and a switch. ये बनाना है हमें। क्या बताना है? एक 9 वोल्ट की बैटरी है, एक बल्ब है, दो रेजिस्टेंस है जो कि सीरीज में लगी हुई है। चलो, one ammeter and a volt meter. चलो भाई इनको भी देख लेते हैं। क्लियर? तो भाई सबसे पहले बनाओ बैटरी। ये बन गई बैटरी, बन गई। अब सीरीज में जहाँ मर्जी वहाँ आप अमीटर जोड़ दो। Ammeter is always connected in series. Series का मतलब तार के कहीं भी बीच में, तो यहीं पे हम जोड़ दे रहे हैं, ये जोड़ दिया। अब प्लस इस तरफ है तो इसका प्लस यहाँ रहेगा, माइनस इस तरफ रहेगा। अब तार को मोड़ दो, ठीक। अब वो कह रहा है तीन रेजिस्टेंस, एक दो, दो ही है ना, हाँ, और एक बल्ब, ये भी लग गया बल्ब। अब वोल्ट मीटर जुड़ता है पैरेलल में। पैरेलल कनेक्शन कैसे होते हैं कि वायर के बीच में नहीं होंगे, वायर से कनेक्शन लीजिए और अलग कहीं पे वोल्ट मीटर को जोड़ दीजिए। आप पैरेलल है तो एक सिरा इस तरफ, एक सिरा इस तरफ, ताकि पूरा वोल्टेज आपको मिल सके। प्लस माइनस कैसे करेंगे? प्लस इस तरफ से आ रहा था तो प्लस इसी तरफ रहेगा, माइनस इस तरफ रहेगा। ये सिंबल याद रखिएगा इनको बनाना। इसके बाद ये आपका सर्किट आया, स्विच बनाना एक, ये क्लोज स्विच हो गया। अब एक इंपॉर्टेंट बात, फ्लो ऑफ करंट आपको दिखाना होता है सर्किट के अंदर। क्या दिखाना होता है? फ्लो ऑफ करंट। और फ्लो ऑफ करंट क्या दिखाया जाता है? लेकिन अभी जो सर्किट है वो पूरा नहीं हुआ। सर्किट में आपको फ्लो ऑफ करंट जरूर दर्शानी पड़ती है। तो फ्लो ऑफ करंट हम कहाँ से कहाँ दिखाएँगे? करंट फ्लो करता है प्लस से माइनस की तरफ। आपके सर्किट में फ्लो ऑफ करंट होता है प्लस से माइनस की तरफ, तो आप ये एरो बनाना ना भूलें। जिस तरफ आपने प्लस पॉजिटिव चार्ज दिया हो बैटरी का या सेल का, तो उस तरफ से एरो बनाएँगे किसकी तरफ? माइनस की तरफ। और याद रखिएगा जो फ्लो ऑफ करंट होता है, फ्लो ऑफ करंट होता है और दैट इज That is opposite to, that is opposite to flow of electron. हमेशा याद रखिएगा जो इलेक्ट्रॉन का फ्लो होता है, आपको पता होना चाहिए कि इलेक्ट्रॉन फ्लो करते हैं। देखिए क्या है, करंट कैसे फ्लो करता है, करंट क्या होता है वो भी हम देख लेते हैं। तो फ्लो ऑफ इलेक्ट्रॉन्स के ऑपोजिट होता है फ्लो ऑफ करंट। क्यों दिखाया जाता है? क्योंकि इलेक्ट्रॉन की खोज बाद में हुई थी और इलेक्ट्रिसिटी की खोज पहले हुई थी। तो देखो ये करंट क्या होता है, अब हम करंट को भी देख लेते हैं। एक होती है स्टैटिक इलेक्ट्रिसिटी, जिसको अभी हमने समझाया था, स्टैटिक इलेक्ट्रिसिटी जिसमें चार्ज एक्वायर होते हैं, फ्लो नहीं करते। Second is current electricity. Current electricity, अब ये क्या है देख लो, करंट के बारे में अब हम जान लेते हैं। क्या होता है कि सपोज करो ये मेटल है, मेटल का एक टुकड़ा है और इसमें फ्री इलेक्ट्रॉन है, ऐसे फ्री इलेक्ट्रॉन बने हुए हैं। अभी ये किसी सोर्स से नहीं जुड़े हैं तो ये कहीं भी बह सकते हैं, ये डायरेक्शन इनके फ्लो की है, कहीं भी बह सकते हैं, कहीं बह के कहीं जा तो नहीं रहे, अभी इनकी डायरेक्शन कुछ भी हो सकती है, ठीक है। लेकिन जैसे ही इसको एक सोर्स से जोड़ दें, जैसे ही हम इसको सोर्स से जोड़ दें तो इलेक्ट्रॉन्स आर निगेटिव चार्ज, और इलेक्ट्रॉन निगेटिव चार्ज होते हैं तो इनको एक डायरेक्शन मिल जाती है, सभी के सभी पॉजिटिव की तरफ बहना शुरू कर देते हैं इस तरह से। और जब ये इलेक्ट्रॉन बहते हैं, फ्लो करते हैं, तो कहाँ बहते हैं? पॉजिटिव की तरफ। तो एक्चुअली करंट इस तरह से बह रहा होता है, लेकिन चूंकि इलेक्ट्रॉन की खोज नहीं हुई थी इसलिए हम क्या सिंबल देते हैं, हमेशा इसके ऑपोजिट देते हैं। तो करंट क्या हुआ? करंट होता है flow of charge per unit of time, flow of charge per unit of time is known as electric current. आपने वो भी देख लिया किस तरह से फ्लो ऑफ चार्ज आया, ठीक है। तो आई से डिनोट करते हैं, I is equal to Q upon T, ठीक है। जहां पर आई क्या है, वेयर I है इलेक्ट्रिक करंट, ठीक है, आई क्या है, इलेक्ट्रिक करंट है, एंड क्यू क्या है, क्यू है चार्ज, और टी क्या है, टाइम। तो एसआई यूनिट क्या होती है? एसआई यूनिट होती है, SI unit of electric current क्या होती है, एम्पियर, जिसको ए से डिनोट किया जाता है, ठीक है। तो one ampere is equal to One coulomb of charge one second. तो when one coulomb of charge is flown for one second, one ampere current flows. ठीक है, तो जब एक कूलाम का चार्ज एक सेकंड तक फ्लो कराया जाए तो वन एम्पियर करंट वहां पर प्रोड्यूस होता है। इतनी बात समझ में आ गई, ये करंट आ गया, पोटेंशियल डिफरेंस आ गया, और इसके आगे का हम अगले पार्ट में देखेंगे। Thank you, have a nice day.